तारकासुर को मारने का काम कार्तिकेय ने किया और फिर बहुत सारी लीलाएं भी हैं। कहते हैं कि तारक ये जो कार्तिकेय हैं ये नाराज होकर के क्रौंच पर, पर्वत पर जाकर के रहने लगे। क्यों जाकर के रहने लगे? क्योंकि एक बार दोनों के मन में विवाह की इच्छा हो गई। वो कहने लगा मैं पहले विवाह करूंगा, वो कहने लगा मैं। भगवान ने ये कह दिया कि जो पृथ्वी की परिक्रमा करके पहले आ जाएगा उसका विवाह पहले होगा। कार्तिकेय मयूर वाहन होकर के पृथ्वी की परिक्रमा करने के लिए चले गए और गणेश कहीं गए नहीं। उन्होंने माता पिता को बैठा करके उन्हीं की प्रणाम करके प्रदक्षिणा करके प्रणाम प्रणाम कर लिया और बाद में व्याख्या कर दी कि माता जो है वो पृथ्वी का स्वरूप है, पिता अंतरिक्ष का स्वरूप है। मैंने दोनों की परिक्रमा कर ली, इसका मतलब मैंने पृथ्वी और अंतरिक्ष दोनों की कर ली और पहले आ गया। इसलिए या तो शास्त्रों को झूठ कहो और या तो हमारा विवाह पहले करो। और माता पिता को उनका विवाह पहले करना पड़ा। पृथ्वी की परिक्रमा करके जब कार्तिकेय आए तो देखा दो पत्नियों के साथ रिद्धि सिद्धि गणेश जी बैठे हुए हैं। कहा ये कौन है? कहा तुम्हारी बहुएं हैं। कार्तिकेय ने कहा ये कैसे हो गया, पहले तो विवाह हमारा होने वाला था। तो लोगों ने बताया कि ऐसे ऐसे घटना घट गई। कार्तिकेय नाराज हो गए। नाराज होकर के क्रौंच पर्वत पर चले गए और फिर वहां से लौट करके आए नहीं। माता पिता उनको बार बार बुलाते रहे लेकिन नहीं आए। अंत में पार्वती जी बच्चे को देखने के लिए बहुत उत्सुक हो गई कि नहीं हमको तो उसी के पास जाना है। तो उनके कहने पर भगवान शिव क्रौंच पर्वत पर गए। जब क्रौंच पर्वत पर माता पिता आ रहे हैं ये कार्तिकेय ने सुना, इतने नाराज थे कि वहां से चार मील और दूर चले गए। जहां रह रहे थे वहां से भी चार मील दूर चले गए कि हम मिलेंगे ही नहीं। तो भगवान शिव और पार्वती ने वहीं पर ठिकाना अपना बना लिया और ठिकाना बना करके वहीं पर रहने लगे। अमावस्या को भगवान शिव चार मील चल करके कार्तिकेय से मिलने के लिए जाते हैं। पूर्णिमा को भगवती पार्वती चार मील चल करके भगवान कार्तिकेय से मिलने जाते हैं। और जहां वो रहते हैं उसी नाम, उसी जगह का नाम है श्री शैल। श्री शैले मल्लिकार्जुनम।
मल्लिका माने भगवती पार्वती, अर्जुनम माने भगवान शिव। मल्लिका नाम है लता का और अर्जुन नाम है वृक्ष का, तो वृक्ष और लता बन करके वहां रहे, इसीलिए नाम पड़ गया मल्लिकार्जुन। वो कार्तिकेय को देखने के लिए गए हैं और अभी भी वहीं रह करके कार्तिकेय का दर्शन करते रहते हैं। अमावस को शिव जी, पूर्णिमा को माता पार्वती और दूसरे जो भक्त जाते हैं उनको दर्शन दे करके कृतार्थ करते हैं। जो बारह ज्योतिर्लिंग हैं, उन बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग वो माना गया है। भगवान शिव पार्वती वहां पर जाकर के केवल इसलिए विराजे हैं कि अपने बेटे को देख सकें, लेकिन बेटे के लिए जो लोग तड़पते रहते हैं उनको मल्लिकार्जुन स्वामी का दर्शन करना चाहिए, क्योंकि नाराज बेटे ने भी उनसे मिलने का समय तो कम से कम उनको दे ही दिया है। तो ऐसे ही जिनके बेटे नाराज हों, वो जब मल्लिकार्जुन स्वामी का दर्शन करते हैं तो उनका बेटा कहीं ना कहीं फिर उनसे जुड़ जाता है, तार जुड़ जाते हैं।